नमस्कार दोस्तों, BLESSING STUDY POINT में आपका स्वागत है। जैसे कि आपने टाइटल में देख ही लिया है कि इस वीडियो का आधार क्या है कि Haryana में महिलाओं के द्वारा पहनी जाने वाली वेशभूषा इसका आधार है। अक्सर पूछा जाता है C T, H S S C, Haryana के किसी भी एग्जाम में पूछा जाता है कि ये कहाँ पर पहना जाता है, ये कौन से अंग पर पहना जाता है। तो यही हमारा इस वीडियो का आधार है। तो सबसे पहले हम बात करते हैं कोटी, जिसको कमरी भी कहा जाता है। अब कमरी से तो आप अनुमान लगा सकते हैं, लेकिन कोटी से आप अनुमान नहीं लगा पाते। तो मैं बताता हूँ, जो कोटी है यह बाजू या बिना बाजू की जैकेट होती है, या हम कह सकते हैं कि ये पूरी या आधी आस्तीन की कमर तक की जैकेट होती है। इसे पहले विवाहित स्त्रियां ही पहनती थी, हमें इसके बारे में इतना पता होना चाहिए। नेक्स्ट आते हैं उल्टी लामन का घाघरा। अब उल्टी लामन का घाघरा, घाघरा से आप समझ तो जाओगे, लेकिन ये क्या है? यह उल्टी लामन का ऊंचा घाघरा होता है, ये हमें पता होना चाहिए, जो कि प्राय गुजरी पहनती थी, हमें ये भी मालूम होना चाहिए। नेक्स्ट आते हैं आंगी। आंगी सूती कपड़े का वह वस्त्र होता है जो कि कमीज या जम्फर के नीचे पहना जाता है। नेक्स्ट आते हैं ओढ़ना। ओढ़ना से आपको अनुमान भी हो गया होगा कि इसे ओढ़ना या ओढ़नी भी कहा जाता है। यह महिलाओं द्वारा सिर पर धारण किया जाता है, इस पर गोट गोटा लगा हुआ होता है। नेक्स्ट है देखो दोस्तों कैरी, कि ये बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट रहेगा एग्जाम की दृष्टि से कि कैरी नीले खद्दर पर, पर लाल टीकों वाले कपड़ों का घाघरा कैरी कहलाता है। तो क्या है, नीले खद्दर पर लाल टीकों वाले कपड़े का घाघरा क्या कहलाता है, कैरी कहलाता है। नेक्स्ट है कंग। यह पक्के लाल रंग का ओढ़ना होता है। इनकी कई तरह की कढ़ाई होती है, जलसे की कढ़ाई, मिर्चों के पौधों की कढ़ाई, बटनों की कढ़ाई और फिरकीदार कढ़ाई लोकप्रिय थी। इस कढ़ाई के आधार पर ही इसका कंग नामकरण हुआ है। नेक्स्ट जो वेशभूषा है वो है गुमटी। यह सूती रंगीन कपड़े पर रेशमी बूंदियों की कढ़ी ओढ़नी होती है। नेक्स्ट वेशभूषा है चांद तारा घाघरा। यह खद्दर पर दूज के चांद और तारे की छपाई वाला कपड़े से बना घाघरा होता है। इनके अतिरिक्त घाघरों की अन्य किस्में भी होती है, जैसे कि ढाक पत्ता, पिपल पत्ता, नई चाल, गेहूं ढाना और तेरी मेरी सलाह। नेक्स्ट आती है चुनरी। जैसे कि नाम से ही पता चल रहा है कि ये ओढ़ने की है, तो यह लाल पल्लों और बीच में नीले रंगाई वाली पतली मलमल की ओढ़नी होती है। इसके बाद आती है श्यामा। यह वेशभूषा क्या है? यह पीले पाट की आकर्षक कसीदाकारी से युक्त ओढ़नी होती है।
फिर आती है डिमाच, जिसको डिमास भी कहा जाता है। यह रेशमी ओढ़नी होती है जो दुल्हन को चढ़ाई जाती है। नेक्स्ट वेशभूषा है दुकानिया। यह खद्दर का गहरे लाल रंग का पीले धागों से कढ़ाई युक्त ओढ़ना होता है। इसकी सिर्फ किनारियों पर ही कढ़ाई की जाती है। नेक्स्ट वेशभूषा है पीलिया। यह लाल किनारियों के बीच पीले रंग के बड़े छाप वाला ओढ़ना होता है। यह लड़के के जन्म पर पीहर से बेटी को भेजा जाता है, जिसे ओढ़कर वह महिला कुआ पूजन के लिए जाती है। नेक्स्ट वेशभूषा है फुलकारी। डब्बी नुमा फुलकारियों की कढ़ाई वाली ओढ़नी को फुलकारी कहा जाता है, जिसमें सघन कढ़ाई होती है। यह मुख्यतः साल बनाने की एक कला है। नेक्स्ट वेशभूषा है मोड़िया। यह नीले या काले पल्लों की रंगाई का बारीक ओढ़ना होता है। उसके बाद बात करते हैं लहरिया की। तो लहरिया यह बंदेज की रंगाई से तैयार किया जाता है, ओढ़ना होता है ये भी। नेक्स्ट वेशभूषा है ले। यह नीले कपड़े पर पीले और नीले धागों से की गई कढ़ाई वाले कपड़े का घाघरा होता है। अब बात करते हैं सोपली की। यह गहरे लाल रंग के किनारे पर छपी ओढ़नी होती है, जिसे मांगलिक ओढ़नी समझा जाता है। देखो दोस्तों, इस वीडियो में हमने पता किया है कि जो महिलाएं हैं, हरियाणा की जो महिलाएं हैं, उनकी वेशभूषा क्या है। तो हम नेक्स्ट वीडियो में हम आभूषण भी देखेंगे और पुरुष के द्वारा जो पहनी जाती है वेशभूषा है उनको भी हम देखेंगे और बच्चों के द्वारा क्या-क्या पहना जाता है वो भी हम इस अगली नेक्स्ट जो वीडियो रहेगी हमारी उसमें कवर करेंगे। अच्छा दोस्तों, इस वीडियो में इतना ही। अगर आपको इस वीडियो के माध्यम से अच्छी जानकारी प्राप्त हुई है तो आप चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं। मिलते हैं नई वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।